श्रामण मास के पहले सोंबार पर हर्याना के नुह में बरसों से आयोजित होने वाली ब्रजमंडल जला भिशे की यात्रा में शामिल होने के लिए कुरुक्षेतर से करीब 500 शिव भक्तों को गीता मुनिशी प्राता समर्णिय पूजेपद स्वामी ज्याननंजी महराज ने भ बसों में शिव भक्त ब्रजमंडल यात्रा के लिए रवाना हुए शिव भक्तों को रवाना करने के उप्रांत मीडिया से बातचीत में स्वामी ज्याननंजी महराज ने कहा कि शिव भक्त आपसी भाईचारा और सत्भाव बढ़ा कर श्यांती पूर्ण अपनी यात्रा यात्रा पूरी करके वापस आएंगे किस्ताली कुरुक्षेतर से अपने समाज के जो लोग ब्रजपरदीश जो हर्यानक श्यातर में लगता है वहाँ जाकर के बगवान श्युव का बगवान महादेव का जो जराब श्याक करने के लिए जा रहे हैं बस्तुता यह में लगता है कि एक अच्छा उत्सा दिखाई नहीं ऑजिए दे रहा है और वहां उस किश्तर में जो फगवान श्युव का एक पौरानिक स्थल है फगवान महादेव के भाव से तो उस स्थल को भी पूरे क्श्यतर में पूरे समाज में एक उस धंग का सुरूप राप्त हो उस तिशामी जो कदम है यह जो पहल है वो ए प्रेड़नात्मग पहल है अच्छी पहल है तो अपनी आस्था की दृष्टी से यह समाज यहां से कुर्क शेत्र जिला से प्रांत के अलगलग शेत्रों से समाज जा रहा है वो यहां से भक्त जन जा रहे हैं जै शिराम जी आज बड़े सोभगे की बात है कि नलड महादेव में जारी है हमारी यात्रा और सभी हमारे समाज के संतों के मार्क दर्शन में समाज के लोग जा रहे हैं हम यही सरकार से कहेंगे कि सब की सुरक्षा रहे क्योंकि एक धार्मी यात्रा है लोगों को इससे जुड़ना है और यात्रें सदा चलती रही है शांती से रहें धन्यवाद ऐसे कुर्चेतर से इस बार अपना जो ब्रिज मंदल यात्रा है इसके लिए यहां से साथ बसे जा रही है अब यहां बैसलीर निलड महादे मंदल जा रहे है और पूरी तरह फौलू की है और सरकार की वज़ें यहांतरा सब सफलता पूल अब जा रही है हमारी बोले भक्तों से यह अपील रहेगी कि सभी शांतिपूर पुरू से जाए अपना जल चढ़ाए गंगा जल पवित्र आया हुआ है उसे हम वहाँ पर पवित्रता से चढ़ाए और अपनी पुजा यार्चना पर ध्यान रखे है जा रहे हैं यात्रम क्या करना जाएंगे और जला भिशेक करकर श्रावन मास की आप सभी बी पोजिटिव के देखने आले दर्कशुव को भी शुब कामनाई देता हूं और भोड़े नाथ से ही प्रात्ना करता हूं के सनातन प्रेमी पूरे विश्व में देश पर देश में विदेश में जहां भी हमें सुन पा रह हैं सबको शुब कामना हैं सबको मंगल कामना हैं सबको साधुवाद